Welcome to Exam Quiz Tak. आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे यूपी बोर्ड कक्षा बारह का कंप्यूटर का सिलेबस देखेंगे, जो कि कोविड नाइन्टीन के महामारी के कारण जो तीस परसेंट कमी हुआ है सिलेबस में, तो कौन कौन सा चैप्टर कटा है और कौन कौन सा चैप्टर हमें पढ़ना होगा, तो उसको हम लोग इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे। तो ये वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि कौन सा चैप्टर हमको नहीं पढ़ना है और कौन सा चैप्टर पढ़ना है, ताकि आपका जो एग्ज़ाम में अच्छा नंबर आ पाए। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे देखिए हमें कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना नहीं है, सबसे पहले देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे इकाई जो दिखाई दे रहा है वन, यहाँ पे इकाई वन में हमें कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं प्रोग्रामिंग को नहीं पढ़ना है। ओके, अब देखिए हम इकाई आपको बता दे रहे हैं, आप डिटेल से देख लीजिएगा। अब देखिए इकाई जो दो है इसमें प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग को नहीं पढ़ना है, कंप्यूटर समस्या समाधान तकनीकी के रूप में प्रोग्रामिंग के विभिन्न चरण, ये सब आपको लोग नहीं पढ़ना है। और देखिए तीसरा इकाई को हम लोग देखते हैं, यहाँ पे प्रोग्रामिंग भाषाएं, ये भी नहीं आप लोगों को पढ़ना है। ओके, ये सब नहीं पढ़ना है। अब देखिए चौथा में है इकाई में H T M L programming. Okay, H T M L programming में क्या क्या नहीं पढ़ना है, थोड़ा सा ऊपर कर कर हम लोग डिटेल से देख लेते हैं। तो एच टी एम एल में हम लोगों को क्या करना है पढ़ना है, वेब पेज में हाई, हाइपर लिंक बनाना। ओके, ये हमें नहीं पढ़ना है। इसके बाद क्या क्या नहीं पढ़ना है, देखिए इकाई छः में हम लोग देख लेते हैं, सी प्रोग्रामिंग, एडवांस प्रोग्रामिंग, इसको हमें नहीं पढ़ना है। ओके, और देखिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इकाई सात में डाटाबेस कंसेप्ट नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन को नहीं पढ़ना है हम लोग, ठीक, हम लोगों को। और पढ़ना क्या क्या है यहाँ से हम लोग देखते हैं, पढ़ना हम लोगों को क्या क्या है। देखिए उपयुक्त के अनुक्रम में सत्तर प्रतिशत पाठ्यक्रम निम्नवत है, ये हम लोगों को पढ़ना है। ओके, तो हम लोग देखते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो देखिए आप लोगों को पढ़ना है पहला इकाई जो है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं प्रोग्रामिंग, इसको हम लोगों को पढ़ना है। ओके, जिसका सॉफ्टवेयर से परिचय को पढ़ना है, सॉफ्टवेयर एवं उसके प्रकार को पढ़ना है। ओके, और नेक्स्ट इकाई को हम लोग देखते हैं। देखिए इकाई दो में क्या पढ़ना है, एल्गोरिथम पढ़ना है आप लोगों को, फ्लो चार्ट पढ़ना है, सूडो कोड्स पढ़ना है आप लोगों को, एवं डिसीजन टेबल पढ़ना है। ओके, और नेक्स्ट इकाई में हम लोग देखते हैं क्या पढ़ना है। तो जो नेक्स्ट इकाई है तीन, प्रोग्रामिंग भाषाएँ। ओके, तो प्रोग्रामिंग भाषाएं में हम लोगों को पढ़ना है हाई लेवल लैंग्वेज जैसे हो गया, कंपाइलर हो गया, ये सबको पढ़ना है। ओके, फोर्थ जनरेशन के बारे में पढ़ना है लैंग्वेज। चलिए नेक्स्ट को देख लेते हैं। जो नेक्स्ट मेरा है और एच टी एम एल, जो नेक्स्ट इकाई है फोर एच टी एम एल है। एच टी एम एल प्रोग्रामिंग में आप लोगों को क्या क्या पढ़ना है, तो एच टी एम एल प्रोग्रामिंग में वेब पेज एवं वेबसाइट के अवधारणाओं को पढ़ना है अच्छे से। एच टी एम एल से परिचय उनका स्वरूप को पढ़ना है। Okay, H T M L tags द्वारा साधारण वेब पेज का निर्माण करना। ओके, तो हम आपको बता दूं कि मैं यूपी बोर्ड का क्लास बारह का कंप्लीट सिलेबस इस चैनल पर पढ़ाऊंगा, वो भी प्रैक्टिकल के साथ। एच टी एम एल का प्रयोग कैसे किया जाता है नोटपैड में और कैसे रन कराया जाता है प्रोग्रामिंग को, तो हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। इसलिए इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि एक भी वीडियो मिस ना हो पाए आपका। और आप लोग आगे देखते हैं क्या क्या हम लोगों को पढ़ना है। देखिए इकाई पाँच में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को पढ़ना है। ओके, अब देखिए इसमें आप लोग डिटेल्स देख लीजिएगा, मैं इकाई आपको पढ़कर बता दे रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए इकाई छः में क्या पढ़ना है, सी प्रोग्रामिंग और एडवांस प्रोग्रामिंग, इसको पढ़ना है। ओके, और जिसमें क्लासेज तथा ऑब्जेक्टर्स ऑब्जेक्ट्स को पढ़ना है। ओके, और यहाँ पे फंक्शन के बारे में डिटेल से पढ़ना है। ओके, और अब देखिए इकाई सात में क्या क्या पढ़ना है, तो इकाई सात में डाटाबेस कंसेप्ट को पढ़ना है। ओके, डाटाबेस कंसेप्ट को पढ़ेंगे। और, और देखिए यहाँ पे जो कंप्यूटर प्रयोगात्मक लिखा हुआ है प्रैक्टिकल का, यहाँ पे कंप्यूटर प्रयोगात्मक जो लिखा हुआ है प्रैक्टिकल का, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एच टी एम एल का प्रयोग का जो आप लोगों का होगा प्रैक्टिकल, तो पंद्रह अंक का होगा। ओके, तो इस चैनल पे एकदम एच टी एम एल को अच्छे तरह से पढ़ाया जाएगा, वो भी थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल भी, मतलब कि जो प्रोग्रामिंग रन कैसे किया जाता है एच टी एम एल में, कैसे कलर होता है, वो सब बीजी कलर, बैकग्राउंड कलर, ये सब हम लोग डिटेल्स पढ़ेंगे एच टी एम एल को। ओके, और सी प्रोग्रामिंग को भी हम लोग प्रोग्रामिंग प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों के साथ इस चैनल पे पढ़ेंगे। तो आप लोग यूपी बोर्ड हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, कंप्यूटर सब्जेक्ट लिए हैं, तो फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपको सिलेबस नहीं मिल पा रहा है, ये चैनल पे जाइएगा, एक वीडियो बना हुआ है कि यूपी बोर्ड का सिलेबस हम लोग कहाँ से डाउनलोड करें, तो वहाँ से वीडियो को देखकर यूपी बोर्ड का सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.